हेलो दोस्तों, नमस्कार, thanks all YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मार्केट में लगातार नए नए प्लान आते ही जा रहे हैं। मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा यहाँ पर, लेकिन आ रहे हैं दोस्तों मार्केट में नए नए प्लान, और ज़्यादातर प्लान दोस्तों बूस्टिंग और autopool बेस्ड प्लान ज़्यादा आ रहे हैं। और जब इसका प्रचार प्रसार होता है मार्केट में तो क्या कहा जाता है लीडर्स लोगों के माध्यम से कि जल्दी ज्वाइन हो जाओ, नहीं तो कुछ नहीं मिलने वाला, आप जल्दी ज्वाइन कर लो, इसमें आपको बहुत बड़े बड़े पुल मिल सकते हैं, क्योंकि जो पहले आएगा वो पहले पाएगा। तो दोस्तों वैसे तो autopool की सच्चाई वही है, जो पहले आएगा पहले उसे मिलता है autopool, मैं मानता हूँ इस बात को, लेकिन ये बात अभी प्लान ज्वाइन करवाने का भी एक टिप्स बन गया, एक तरीका बन गया है। और उस लालच में क्या होता है, जो छोटे लीडर होते हैं, जो मार्केट को नहीं समझ पाते हैं ठीक से, वो ज्वाइन कर जाते हैं। और होता क्या है दोस्तों, अभी बड़े-बड़े लीडर्स को भी मैं देख रहा हूँ जिनके पास अच्छी खासी टीम है, वो भी प्लान को लगातार चेंज करते जा रहे हैं। थोड़े दिन एक नए प्लान किया, उसमें अच्छा खासा टीम बनाया, कमाया, और दोस्तों उनको फिर ऐसा लगा कि नहीं ये प्लान अब थोड़ा स्लो हो गया है, autopool धीमा मिल रहा है, बूस्टिंग धीमे मिल रहा है, अब वो क्या करेंगे, एक और नए प्लान को पकड़ लेंगे और उसे करने लग जाएंगे और अपनी टीम को भी वहाँ पर ले जाएंगे। दोस्तों दोस्तों ये मैं थोड़ी कड़वी कड़वी बात बोल रहा हूँ, लेकिन ये सच्चाई है। और आजकल क्या हो रहा है कि autopool plan भी दोस्तों डिसेंट्रलाइजेस आने लग गया, ट्रोन लिंक प्रो में आने लग गया दोस्तों, ट्रोन लिंक में, फिर उसके बाद ट्रस्ट वॉलेट में भी कई सारे प्लान आने लग गए हैं। ऐसे जितने भी वॉलेट्स हैं उसमें वेबसाइट ब्राउज़र पे जाके वेबसाइट इंटर करना होता है और वो प्लान वहीं से रन हो रहा है वेबसाइट के माध्यम से, लेकिन उसे क्या कहा जा रहा है, डिसेंट्रलाइजेशन, ये किसी के बस में नहीं है, वो ऑटोमेटिक चलने वाला है। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, हर एक प्लान में जो प्लान का एडमिन होता है उसका कमांड होता है उसमें। दोस्तों कोई सा भी प्लान आप उठा के देख लो, उसमें जो क्रिएटर होता है उसका कमांड जरूर होता है, कुछ ना कुछ उसमें उनके पास ऑप्शन जरूर होता है उस प्लान में कुछ भी चेंजेस करने का। अभी autopool की तो सच्चाई यही है दोस्तों कि अभी जितने भी प्लान आ रहे हैं autopool फास्ट दे रहे हैं। और autopool आप बार बार कहते हो कि autopool मैनुअली है या रोबोटिक है, तो दोस्तों autopool चाहे आपको रोबोटिक दिया जाए या मैनुअली दिया जाए, आपको सिर्फ autopool आते रहना चाहिए। नियम तो सही नियम वही होता है। अगर रोबोटिक होगा तो भी autopool स्लो होना है, अगर वर्किंग नहीं चलता है तो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगा। अगर कोई autopool मैनुअली दे रहा है दोस्तों, वो ठीक समय पे आ रहा है तो वो भी बेस्ट है, autopool कम से कम मिल तो रहा है। लेकिन यहाँ पर बात यह आता है कि लीडर्स लगातार प्लान चेंज करते जा रहे हैं, जो बड़े लीडर्स है। दोस्तों ऐसा नहीं है, टीम जहाँ पर एक बार बन जाता है, प्लान बार बार चेंज करने से आपका टीम कहीं ना कहीं नाराज होती है, टूटती है और टीम का पैसा डूबता है।
प्लान एक चुनो दोस्तों, एक प्लान मार्केट में तो हज़ारों प्लान आते जाएंगे और जाते रहेंगे, वो तो ज़्यादा दिन का मेहमान नहीं होता है। मार्केट में कोई सा भी प्लान आ रहा है ज़्यादा दिन का मेहमान नहीं होता है, लेकिन जिस प्लान के पास विजन है उसमें लीडर्स टिक के काम नहीं करते। एक सच्चाई मैंने यह भी देखा है, जिस प्लान के पास विजन होता है, जो बड़ा कुछ करना चाहता है, मार्केट में लगातार टिका हुआ है, उस पर काम कोई नहीं करना चाहता है। क्यों नहीं करना चाहता है? उनको ऐसा लगता है कि autopool स्लो हो गया है, अब नहीं करना चाहिए इसमें काम, इसमें बूस्टिंग स्लो हो गया है, इसलिए इसमें काम नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों वहीं पर हम कहीं ना कहीं गलती खा रहे हैं, वहीं से वहीं पर हमें गलती हो जा रहा है। हम autopool के लालच में नए नए प्लान ज्वाइन करते जा रहे हैं और हमारी टीम को भी वहाँ पे लेके जा रहे हैं और सफलता कुछ भी हासिल नहीं हो रहा है। फिर मोटिवेशन हम देने लग जाते हैं, एक बार में सफलता नहीं मिलता है, बार बार कोशिश करने से सफलता मिलता है। अरे दोस्तों कोशिश वहाँ पे किया जाता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, कोशिश वहाँ पे करना चाहिए जहाँ पे कुछ आपको उम्मीद और आशा की किरण बने, जिसका भविष्य हो, वहाँ पे कोशिश और आपका मेहनत होना चाहिए। प्लान को बार बार चेंज करने से आप कितने भी कोशिश करते रहो, प्लान को चेंज करते रहोगे तो सफलता नहीं मिलने वाला है। आप प्रोडक्ट बेस में भी अगर वर्क कर रहे हो तो वहाँ पर भी आपकी कंसिस्टेंसी होना ज़रूरी है, आपका लगातार काम करते रहना ज़रूरी है। लेकिन कंपनी आपको एक ही चुनना है और वहाँ पे लंबे वक्त तक वर्क करना है। एक बात यह बता दूँ, इन्वेस्टमेंट आप करके ज़रूर रख सकते हो अगर आप में नुकसान झेलने की क्षमता है। आपने बहुत सारी जगह इन्वेस्टमेंट किया है कि हाँ ठीक है, ये इसमें मैं इन्वेस्टमेंट कर देता हूँ, इसमें कुछ आएगा या नहीं भी आएगा तो चलेगा, तो वो बात एक अलग हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आप हर प्लान में टीम बनाने की सोचोगे तो आप ज़्यादा दिन तक मार्केट में टिक नहीं पाओगे, आप तो सक्सेस नहीं होंगे, साथ में आपकी टीम भी टूट जाएगी। तो अभी autopool plan तो ये ऐसा ही आ रहा है कुछ दिन के लिए और फिर चले जा रहा है। तो दोस्तों बड़ी बड़ी बाधा नहीं करना चाहिए, अपने वजह से किसी का नुकसान ना हो, इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो भी अपने साथ आते हैं मार्केट में काम करने के लिए अपने विश्वास पे आते हैं, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। अपने फ़ायदे के लिए किसी का नुकसान करना दोस्तों अच्छी बात नहीं है, क्योंकि हमें कर्म करने का क्षमता दिया है ईश्वर ने, तो हमें हमेशा सत्कर्म करते रहना चाहिए। और जहाँ पे दिख रहा है कि नुकसान है वहाँ पे दोस्तों काम नहीं करना चाहिए। और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, मैं जितने भी ये autopool प्लान के बारे में वीडियो डालता हूं, मैं किसी भी प्रकार का किसी भी प्लान से मैं दोस्तों प्रमोशन का पैसा नहीं लेता हूं, जो सच्चाई है वही रखता हूं। और वहाँ पे न किसी प्रकार का मैं आपको कहता हूँ कि मेरे साथ ज्वाइन हो जाओ, मैंने आज तक तो मेरा मोबाइल नंबर भी नहीं दिया है। थोड़ा बहुत मैं फ्री एयर ड्रॉप के बारे में बताते रहता हूँ बीच बीच में कि फ्री एयर ड्रॉप क्लेम कर लो, इससे आपको आने वाले समय में अच्छा कुछ मिल सकता है। उसके अलावा दोस्तों मैं कुछ खास इस यूट्यूब के माध्यम से मैं प्लान प्रमोट नहीं करता हूँ। मैं आने वाले समय में जो भी प्लान प्रमोट करूँगा दोस्तों, जब भी मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मैं दूंगा, उस प्लान को मैं पहले गहराई से अध्ययन करूंगा, उसके बाद ही मैं प्लान यूट्यूब के माध्यम से मैं प्रमोट करूंगा। अन्यथा दोस्तों मैं मेरा नंबर वगैरह कुछ भी मैं नहीं दूंगा और नहीं उसका प्रमोशन करूंगा, नहीं उसके बारे में पॉजिटिव वीडियो बनाऊंगा।
मैंने pearlvine में दोस्तों काफ़ी लंबे समय तक वर्क किया, pearlvine से काफ़ी कुछ अनुभव लिया और वहीं से एक ही चीज़ सीखने को मिला है कि हमेशा इन्वेस्टमेंट उतना ही करो दोस्तों जितना हम सहन कर सकते हो, नुकसान होने पर भी। pearlvine में भी देखा मैं लगातार इन्वेस्टमेंट होता रहा, बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट करते रहे लीडर्स और अभी भी कर रहे हैं, लेकिन खास परिणाम नहीं मिल पा रहा है। अभी एक अच्छा प्लान चल रहा है, tallwin life बढ़िया चल रहा है, लेकिन उसमें भी कई सारे लीडर अनएक्टिव होके दूसरे प्लान metavarious प्लान जो ट्रोन बेस्ड ट्रोन लिंक प्रो पे वैसा प्लान करने लग गए और ऐसा बता रहे हो डिसेंट्रलाइजेस है। दोस्तों हर एक डिसेंट्रलाइजेस प्लान में भी एडमिन का कमांड होता है। आप ये ना समझे कि डिसेंट्रलाइजेस है तो कुछ भी चेंजेस नहीं आएगा, कुछ भी हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों यही था autopool plan की सच्चाई। और कहीं ना कहीं autopool plan ऐसा होना चाहिए जिसमें कंडीशन बार बार चेंज ना हो और साथ में विड्रॉल का किसी भी प्रकार का समस्या ना हो, साथ ही किसी का वहाँ पे नुकसान ना हो और कम अमाउंट वाला हमेशा होना चाहिए। और दोस्तों आपको मैं एक बात बता दूं, जो भी आप काम करें आप उसका अच्छे से स्टडी करें, उसके बाद ही आप उसमें आगे बढ़ें। और साथ ही दोस्तों सोच समझ के डिसीजन लीजिए, क्योंकि मार्केट में कई सारे फ्रॉड प्लान भी चल रहे हैं, उससे बच के रहिए। तो धन्यवाद, मिलता हूँ ऐसे ही जानकारी से संबंधित वीडियो में। आप मेरे चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लो। और दोस्तों अपने टीम को अगर आप एजुकेट करना चाहते हो, ठीक से उन्हें जानकारी देना चाहते हो, तो दोस्तों मेरे इस वीडियो को शेयर कर दो। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी बहुत अच्छा लगा होगा। तो धन्यवाद, आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपने लक्ष्य में लगातार आगे बढ़ते रहिए।